Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना खान और आज मैं आपके साथ मटर के स्टफ़ पराठे यानी कि भरवा पराठे की recipe शेयर कर रही हूं, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार होते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। मटर के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन के अंदर दो चम्मच, दो छोटे चम्मच ऑयल गरम कर लेंगे। उसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा और इसके अंदर हम डालेंगे, ये मैंने एक बड़े साइज़ की प्याज ले ली है, इसको रफली चॉप कर लिया है। इसके साथ ही हम इसमें ये देखिए मैंने तीन चार कलियाँ लहसुन की ली हैं और आधा इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, दो हरी मिर्च लिए हैं काट करके। इन सबको हमें फ्राई करना है। इन सारी चीज़ों को हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे, तो चलाते हुए इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। दो चुटकी के करीब हम इसमें हींग ऐड करेंगे। हींग से इसका फ्लेवर भी बढ़ता है और हींग डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है। जैसे पराठे वगैरह किसी को डाइजेस्ट नहीं होते तो आप हींग ज़रूर ऐड करें उसमें। हींग से फ्लेवर भी अच्छा आता है और डाइजेशन भी होता है। अब हम ऐड करेंगे आधा कप मटर इसके अंदर और मटर को भी हमें थोड़ा सा भूनना है। मटर को और बाकी सारी चीज़ों को हल्का सा हमें पका करके लेना है। तो हम इसे दो तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से जब तक मटर अच्छे से पक नहीं जाती तब तक हम इसे पका लेते हैं। साथ में इसमें बहुत ही थोड़े से मसाले डाल लेते हैं। इसमें देखिए टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लेंगे और इसके साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे कलर के लिए और लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे आधा छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो थोड़ी सी मिर्ची ज़्यादा कर सकती हैं। भुने हुए जीरे का पाउडर आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करके मटर को पकने देते हैं। मसालों को भी अच्छे से पका लेते हैं। तो सारे मसालों को अच्छी तरह से मटर के साथ पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये पक चुके हैं, हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल करके ठंडा कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सी में डाल करके इसका पेस्ट बनाएंगे। matar ka paratha बनाने के लिए अब हम डो तैयार कर लेंगे। डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप आटा ले लिया है, गेहूं का आटा है। इसके अंदर हम टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लें। इसमें दो छोटे चम्मच हम इसमें डाल लेंगे। कोई भी कुकिंग ऑयल आपके पास हो वो डाल लें, सरसों का ऑयल छोड़ के। और इसके बाद आप इसमें घी भी डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ऑयल डालने से हमारे पराठे बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, क्रिस्पी बनेंगे। तो बस इसको हम अच्छी तरह से हाथों से गूंद लेते हैं। पहले अच्छी तरह से हाथों से रब करते हुए सारा ऑयल नमक मिक्स कर लेंगे। उसके बाद पानी डाल करके एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। जैसा हम रोटी पराठे के लिए डो बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके का। बहुत हार्ड आपको डो नहीं बनाना है, हल्का सा सॉफ्ट ही रखें इस डो को, तभी आपके पराठे अच्छे बनेंगे।
डो अगर आपका हार्ड बनेगा तो आपके पराठे अच्छी तरीके से बेलने में नहीं आएंगे। तो बस इसका हम अच्छी तरीके से गूंद करके इसका एक सॉफ्ट डो बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसका एक सॉफ्ट डो बना लिया है और अब इसको मैं 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूँगी, जिससे हमारा जो डो है और ज़्यादा अच्छे से सेट हो जाएगा और पराठे हमारे बहुत अच्छे बनेंगे। तो बस इसको हम 10 मिनट के लिए रख देते हैं। हमारा जो मटर और प्याज का मिक्सचर था वो भी ठंडा हो गया है, उसे एक मिक्सी के जार में डाल करके पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसका पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। इसको एक अलग बर्तन में डाल करके रख लेंगे। अब हम पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सूखा आटा लिया है, साथ में हमने फिलिंग भी रख ली है और हमारा आटा भी रेडी हो चुका है। तो बस अब इसको हमें बेल करके तैयार करना है। सबसे पहले हम एक लोई बना लेंगे। लोई बनाने के बाद हम इसको थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके बेल लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने लोई बना ली है। इसी तरीके से लोई बनाएंगे और अब इसको सूखे आटे में डस्ट करेंगे, सूखा आटा लगाएंगे थोड़ा सा और इसको थोड़ा सा बेल लेंगे। इसको फ्लैट कर लेंगे थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है, बस हल्का सा बेलेंगे। अगर बेलने में दिक्कत होती है सूखा आटा लगा लीजिए। बस ये मैंने बेल लिया। अब इसके अंदर स्टफिंग फिल करेंगे। तो स्टफिंग आप जितनी भरना चाहते हैं उस हिसाब से इसमें भर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच के करीब स्टफिंग भर रही हूँ और इसको अच्छी तरह से ऊपर से जैसे हम मोमोज़ को फोल्ड करते हैं उसी तरीके से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और जो ऊपर एक्स्ट्रा जो आटा थोड़ा बहुत रहेगा उसको हम हटा देंगे और इसको इस तरीके से प्रेस करते हुए थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। हल्का सा फ्लैट करने के बाद हम इसे सूखे आटे में डस्ट करेंगे और फिर हम इसको हल्के हाथ से बेलेंगे, बहुत ज़्यादा टाइट हाथ से नहीं बेलेंगे। तो बस इसको मैंने फ्लैट कर लिया। अब इसे सूखे आटे में डस्ट कर लेंगे। अब हम इसको बेलना शुरू करेंगे। तो हल्के हाथ से बेलना है आपको, बहुत ज़्यादा टाइट हैंड से नहीं बेलना है। तो इस तरीके से धीरे धीरे आप इसे बेल लेंगे। जितना बड़ा आपको बनाना है उतना बनाएंगे। बहुत ही आराम से ये बेल करके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे हमने एक पराठा बेल करके तैयार कर लिया है। इसी तरीके से एक और पराठा हम बेल करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक और पराठा बेल करके तैयार कर लिया है। अब इसको हम सेकने के प्रोसेस में चलते हैं। तो चलते हैं हम इसे तवे पे डालने के लिए। तो तवे को मैंने पहले से गर्म करने के लिए रख दिया था। तवा हमारा हल्का गर्म हो गया है। बहुत ज़्यादा गर्म तवा भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा तवा भी नहीं चाहिए। तो तवा जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसको डाल देंगे और उसको पलट लेंगे। पलटने के बाद आप इस पर घी, मक्खन या फिर आप इस पर ऑयल जो भी लगाना चाहें वो लगा लें। मैं यहाँ पे बटर में इसको सेक रही हूँ तो थोड़ा सा बटर इसके ऊपर अप्लाई कर देते हैं और इसको पलट के दूसरी साइड से भी बटर लगा लेंगे। दोनों साइड से घी या बटर लगाकर हम इसको अच्छी तरह से सेक लेंगे। दोनों साइड से उलट पलट करके अच्छा सा क्रिस्पी होने तक हम इसे सेक लेंगे।
तो दूसरी साइड भी हमने यहाँ पे बटर लगा लिया है। अब इसको पलट के दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। तो इसी तरीके से हम इसको अच्छा सा क्रिस्पी होने तक दोनों साइड से उलट पलट के सेक लेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पे सेकना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे भी नहीं सेकना है और बिल्कुल हाई फ्लेम पे भी नहीं सेकना है। तो देखिए हमारे पराठे पे हल्की सी ब्राउन स्पॉट्स आने लगे हैं और इसी तरीके से हम इसको सेक करके तैयार करेंगे। ऊपर से थोड़ा सा आप कलछी से प्रेस करते जाइए, आपका पराठा एकदम बढ़िया से सेक के तैयार हो जाएगा। तो बस दोनों साइड से जब हल्के से ब्राउन स्पॉट्स आ जाएंगे हम पराठे को निकालेंगे। तो ये हमारा पराठा सेक के तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम दूसरा पराठा सेक लेंगे। बहुत ही बढ़िया हमारा पराठा सेक के तैयार हुआ है। तो दूसरे पराठे को भी हम तवे पे डालेंगे और इसी तरीके से सेक करके तैयार कर लेंगे। तो हमने दूसरे पराठे को भी बिल्कुल इसी तरीके से सेक करके तैयार कर लिया है। ये हमारे मटर के गर्मा गर्म पराठे बन के रेडी हैं। आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ, अचार के साथ, दही के साथ, रायते के साथ जैसे भी खाना चाहें वैसे खा सकते हैं। बटर के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। ब्रेकफास्ट में आप इसे ज़रूर बनाइए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। And thanks for watching this video.